Hello everyone, welcome back. Next comment आज मैं ले रहा हूं किंग क्लैशर 16 का 5 डेज एगो आया हुआ है। भाई मेरे पास जुपिटर है, वो मेरे छोटे भाई ने गिरा दी। उनके पास जुपिटर गाड़ी है, उनके छोटे भाई ने गिरा दी। लेफ्ट साइड जहां बैजिंग होती है, जहां पे जुपिटर लिखा हुआ होता है, ठीक है, वो साइड पे डेंट आ गया और मेजर स्क्रैचेस आए, माइनर नहीं आए हैं, मेजर स्क्रैचेस आए हैं। तो क्या Costing रहेगी, और अगर पॉसिबल हो तो थर्ड पार्टी Service Centre से करवाना सही रहेगा? फर्स्ट ऑफ ऑल मैं उनको बता दूं कि मेजर स्क्रैचेस आ गए तो क्या Costing रहेगी। Costing अगर आप पेंट करवाते हैं तो 1500 से 2000 रुपए की Costing रहेगी इसमें, ठीक है। सेकेंडली, अगर पॉसिबल हो तो थर्ड पार्टी Service Centre से करवाना सही रहेगा। सही रहेगा, हाँ भी और ना भी। हाँ कैसे? हाँ इसलिए कह रहा हूं कि आप लोग थर्ड पार्टी Service Centre से गए, आपने बोला कि मेरी गाड़ी फॉर एग्जांपल ब्लैक कलर की है, फॉर एग्जांपल ब्लैक कलर की है, ठीक है ना। आपने कहा कि मेरी गाड़ी को एज यूजुअल जो ब्लैक कलर मेरी गाड़ी पे मतलब लगाया गया है, इसे पेंट किया गया है, वही सिंपल ब्लैक कलर आप इसमें इस पैनल पे अप्लाई कर दो। उन्होंने क्या किया, अप्लाई कर दिया, ठीक है। अभी क्या होता है कि कंपनी का पेंट जो होता है और जो हम लोग थर्ड पार्टी Service Centre से पेंट करवाते हैं उसमें थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, ठीक है। थर्डली, आपकी गाड़ी कुछ किलोमीटर्स जो है वो बाहर धूप में रन की होगी, जिससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी का जो पहला एक्चुअल कलर है वो फेड हो गया होगा और अब जो नया कलर होगा वो हल्का सा डिफरेंट लगेगा। फोर्थ, जब आप एक्चुअल Service Centre से गाड़ी को रीपेंट नहीं करवाते हैं तो आपके जो वारंटी है वो वॉइड हो जाती है। कैसे वॉइड होती है? देखिए देखिए राइट टू रिपेयर की आपको सुविधा मिलती है, राइट टू रिपेयर की सुविधा मिलती है, लेकिन राइट टू रिपेयर के किसी भी लॉ में ये नहीं लिखा है कि आप पेंट करवा सकते हैं अपनी गाड़ी को बाहर से, ठीक है। तो ये बात आपके लिए समझना बहुत जरूरी है कि अगर आप पेंट करवा रहे हैं थर्ड पार्टी Service Centre तो आपकी वारंटी वॉइड हो जाएगी। बिकॉज फॉर एग्जाम्पल ऐसा समझ के चलिए कि कल को गाड़ी आप, आपकी गाड़ी एक्सीडेंटल डैमेज से गुजर गई, ठीक है, तो आप अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस क्लेम करने के लिए गए। जब आप अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस क्लेम करने के लिए गए तो वो सारे पार्ट्स बहुत ही बखूबी चेक करते हैं और जितने भी लोग पूरी टीम आती है ना वो प्रॉपरली पूरी इंस्पेक्ट करती है आपकी गाड़ी को कि आपकी गाड़ी किस प्रकार किस कंडीशन से गुजरी है, कहीं एक्स्ट्रा पेंट तो नहीं हुआ है, ये वो। और अगर, और अगर आप Service Centre से अगर आप अपनी गाड़ी को रीपेंट करवाते हैं तो वहां पे आपको प्रॉपर आपके सामने आ, सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड, यानी कि पूरे वो पर्चे वर्चे, पूरे पेपर वेपर, पूरे डॉक्यूमेंट्स आपको प्रोवाइड करते हैं कि आपने ये मेरे को मेरे सामने मेरी पेमेंट करी, आपकी गाड़ी होंडा से है तो आपकी गाड़ी होंडा में ही, आपकी गाड़ी Service Centre में आपकी गाड़ी सर्विस होने आई, पेंट होने आई, पेंट जॉब आपका डन हुआ आपकी गाड़ी में, तो वो सारे पेपर्स प्रोवाइड करते हैं और वो आपकी गाड़ी के नंबर से वो इंक्लूड कर देते हैं आपकी गाड़ी Service Centre में ही पेंट हुई है। तो इससे आपकी गाड़ी की वारंटी वॉइड नहीं होती है। लेकिन अगर थर्ड पार्टी Service Centre से आप करवाएंगे तो आपकी गाड़ी की वारंटी तो जरूर वॉइड हो जाएगी। होप सो वीडियो अच्छी लगी होगी। और अगर आप बात करें Costing की तो Costing थोड़ी ज़्यादा रहती है। मेरे हिसाब से, मेरे पर्सपेक्टिव से ये ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप वो पूरा पैनल ही चेंज करवा दें, जो कि जो कि ज़्यादा बेटर रहेगा इंश्योरेंस क्लेम लेके। बट अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं पेंट कराऊंगा तो वो मेरे हिसाब से, मेरे पर्सपेक्टिव ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा। बाकी जैसा आपको ठीक लगे। Thank you so much.